हाई गाईज वल्कम बैक टू और चानल जैसा कि आप लोगों को पता है भाई को लेना था फोन और हम लोग विजय सेल्स डिजिटल रिलाइंस हर जगा गए बट एक फोन कहीं भी अवेलेबल नहीं था तो हमने इसे ऑनलाइन मंगाया है चलते हैं अभी फटा-फट करते हैं जिसे कि पता है आप लोगों को हम भाई के लिए देख रहे थे फोन तो वो फोन शॉप पे कहीं भी अवेलेबल नहीं था अभी वो फ्लिप कार्ट से हमने मंगा लिया घर पर तो चलते हैं सबसे पहले इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं आच्छुली यह बॉक्स वागेरा खोलके तो मैंने पहली देख लिया है बट फिर भी एक बार अन्बॉक्सिंग हो जाए अभी करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग इन्फिनेक्स नोट फॉर्टी प्रो फाइजी और यह फोन आपको शॉप पे अवेलेबल नहीं होगा तो मेक्शुर आप लोग ऑन्लाइन भी मंगा सकते हो और अभी करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग सबसे पहले जाए वाई इसकी पैकेजिंग तो बहुत ही प्यारी है गाइज इन्फिनेक्स नोट 40 प्रो फाइजी 40 व्वल्ट आल रांडर फास्ट चार्जर मैगनेट चार्जर वायर्लेस चारजर बढ़ागेस वायरलेस चार्जर ہमारे पास नहीं होगा क्योंकि हमने मंगाया नहीं ह तो देखते हैं यह बॉक्स के अंदर और क्या है 45 वोल्ट का इंफिनिक्स का चार्जर और यहां पर देख सकते हो आप लोग ने दिया हुआ है USB टाइप चार्जर और देखते हैं क्या है यह कुछ तूल्स वगेरा है कैसे क्या यूज करना है और यह कुछ stickers वगेरा दिया हुआ है तो यह भी कुछ uses में आने वाला है वाओ ऐसा मैं तो बोलता हर फोन के साथ होना चाहिए कि कवर साथ में आना अमेजिंग तो देख सकते हो आप फोन के साथ ऐसा कवर भी मिला है जो की easily हम फोन पे लगा सकते हैं क्या वात है इसने तो हदी कर दिया इंफ्निक्स वालों आज के टाइम पर मोशली फोन कवर नहीं दे रहे चार्जर नहीं दे रहे और यहां पर देखो स्क्रीन गार्ट तक मिल रहे गई अमेजिंग गोरिला ग्लास रहे और यह भी इसके साथ में फ्री में हमें आया अमेजिंग इंफ्निक्स वालों ने बहुत अच्छा किया हुआ चीज़े तो अभी चलते हैं हम फोन की दरफ सो पैकेशिंग तो बहुत प्यारी है तो निका ऑलनाइन मंगाया हुआ था फोन तो मुझे थोड़ा सा ट्रस्ट इशू है जैसा कि आप लोगों को पता है थोड़ा सा ट्रस्ट इसू के वज़े से मैंने पहली कर दिया था फिर मैंने सुचा क्यों आप लोगों के लिए एक अन्बॉक्सिंग ब्लॉग बनाओ जिससे मैं 20,000 में मिल रहा है और अभी मैंने online मंगाया था इसे तो अभी हम ports and button के बारे में बात करेंगे SIM का ट्रे है यह microphone USB Type-C speaker grill right hand side power of button अगर मैं display की बात करूँ तो 6.78 FHD plus AMOLED display है गाइस मुझे personally display बहुत अच्छा लगा और कव display जैसे कि मैंने पहले भी बताया और कव display ऐसा फील दे रहा ना कोई बोले नहीं कि 20,000 का phone है बहुत premium लग रहा है मुझे phone तो अगर मैं phone की weight की बात करूँ तो बहुत ही lightweight phone है मज़ा ही आ रहा है मतरब जितने बार मैं phone को देखे रहा हूँ उतने बार लग रहा है कि भाई मैंने worth it चीज मंगा है अगर मैं इसकी battery की बात करूँ तो 5000 mh की battery है और 8 GB RAM है और 256 GB storage है अगर hand में आप पकड़ रहो ना feel ह है वाई in hand बहुत अच्छा फील है phone का so guys let's talk about camera 108 के यह वाले camera है 22 Megapixel के यह वाले camera है अगर आगे की तरफ selfie camera की बात करूँ तो 32 Megapixel camera आता है फोन के बारे में मैंने पूरी detail दे दिया आप लोगों को और आप लोग बताओ comment section में comment करके की फोन कैसा लगा मुझे तो प्रसनली बहुत अच्छा लगा आज के टाइम पर जहां पर कोई charger नहीं दे रहा है यहां पे इन लोग ने phone cover और scratch guard इतनी सारी चीज़े दिए मुझ आज के व्लॉग में बस इतना ही रहने वाला यह व्लॉग हम लोग यहीं पर आइंड करते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी हो like करो comment करो and don't forget to subscribe